तो देखिए बेटा, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आज मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत प्यारी सी स्टोरी सुना रही हूँ। तो देखिए जो स्टोरी है बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको ध्यान से समझना। तो देखिए स्टोरी है और किशा गौतमी की। तो ये क्या है बेटा, यहाँ पर एक भगवान बुद्ध ने एक बहुत ही फेमस स्टोरी बताई है। एक बार क्या होता है, एक वुमेन होती है, उसका नाम क्या होता है, किशा गौतमी होता है। और उसका क्या होता है बेटा, उसका जो बेटा होता है वो मर जाता है। तो वो क्या है, जब माँ होती है बेटा वो अपने बच्चों को बहुत प्यार करती है, तो वो क्या है बहुत ही ज़्यादा सैड हो जाती है और वो अपने मरे हुए बे-, बेटे को लेकर क्या है गली गली जाती है, रोती रहती है। बहुत ही बुद्धिमान क्या है, भिखारी है, तो भिक्षुक है। तो ये जो डायलॉग है वो क्या है, एक मोस्ट फेमस उपनिषद से लिए गए हैं और इसका नाम क्या था, Chandogya Upanishad. Hello students, how are you? बच्चों, हमारी सिक्स क्लास की History चल रही है। इसका सिक्स क्लास की History का हमारा सिक्स चैप्टर चल रहा है। तो इसके अंदर बेटा हम फाइव चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। सिक्स चैप्टर का हम फर्स्ट पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। आज हम इसका सेकंड पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इसके अंदर बेटा हमने जो फर्स्ट पार्ट था उसके अंदर हमने भगवान बुद्ध के बारे में डिस्कस किया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर भी है, आपको ध्यान से समझना है। तो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं तो बेटा प्लीज़ इन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट। आज का जो टॉपिक है बेटा वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। तो देखिए बेटा, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आज मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत प्यारी सी स्टोरी सुना रही हूँ। तो देखिए जो स्टोरी है बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको ध्यान से समझना। तो देखिए स्टोरी है और किशा गौतमी की। तो ये क्या है बेटा, यहाँ पर एक भगवान बुद्ध ने एक बहुत ही फेमस स्टोरी बताई है। एक बार क्या होता है, एक वुमेन होती है, उसका नाम क्या होता है, किशा गौतमी होता है। और उसका क्या होता है बेटा, उसका जो बेटा होता है वो मर जाता है। तो वो क्या है, जब माँ होती है बेटा वो अपने बच्चों को बहुत प्यार करती है, तो वो क्या है बहुत ही ज़्यादा सैड हो जाती है और वो अपने मरे हुए बे-, बेटे को लेकर क्या है गली गली जाती है, रोती रहती है और वो अपने बेटे को गोदी में लेकर सबके पास जाती है। क्या कहती है कि मे-, मेरी हेल्प करो और मेरे बच्चे को ज़िंदा कर दो। अब जो वो थी बेटा वो क्या है अपने बच-, बच्चे के प्यार में इतनी मतलब ऐसी बेसुध हो जाती है, उसको ये भी होश नहीं रहता है कि जो क-, जब किसी इंसान की डेथ हो जाती है तो मरने के बाद बेटा वो वापस नहीं आता है। तो एक भला इंसान जो होता है वो उसे भगवान बुद्ध के पास ले जाता है। तो जो भगवान बुद्ध होते हैं, देखिए बच्चों वो क्या कहते हैं, वो क्या कहते हैं, bring me a handful of mustard seeds, तो मुझे, अ, एक मुट्ठी सरसों के दाने ला दो, and I will bring your child back to life, तो मैं क्या है तुम्हारे बेटे को जिंदा कर दूंगा। तो देखिए जो किशा गौतमी थी वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है, overjoyed and started off at one play one, और वो क्या है तुरंत वहाँ से जा-, जाती है, मतलब वो तुरंत ही वहाँ से जाने के लिए तैयार होती है। किसके लिए, सरसों के एक मुट्ठी सरसों लाने के लिए। बग-, लेकिन जैसे वो जाने लगती है तो भगवान जो बुद्ध होते हैं वो उनसे क्या कहते हैं, वो उन्हें रोक देते हैं और उनसे क्या कहते हैं, कि जो तुम जो भी सीड लाओगी, seed must come from the house. तो आपको ऐसे घर से सीड लाने हैं जिस परिवार के अंदर, जिस घर के अंदर किसी की कभी कोई डेथ ही नहीं हुई है। अब जो किशा गौतमी होती है वो हाँ कर देती है, वो दरवाजे एक घर से दूसरे घर जाती है, लेकिन उसे, वो हर जगह जाती है, लेकिन बेटा उसे ऐसा कोई भी घर नहीं मिलता है जहाँ पर किसी की डेथ नहीं हुई है। हर घर के अंदर किसी के father, mother, sister, brother, husband, wife, child, uncle, aunt, grandfather, grandmother, किसी ना किसी की डेथ होती है। तो इससे क्या पता चलता है, जो भगवान बुद्ध हैं वो क्या कहते हैं कि जिसने जन्म लिया है बेटा उसकी मृत्यु तो अवश्य होगी ही होगी, और हमें उसके लिए दुख प्रकट करने की, मतलब हमें उसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जिस, जो इस धरती पर आया है उसे एक ना एक दिन अपना कार्यकाल पूरा करके जाना ही होगा। तो ये बेटा भगवान जो बुद्ध थे उन्होंने एक क्या है किशा गौतमी की स्टोरी के बारे में बताया है। आगे देखिए बेटा, our next topic is Upanishad, very important बेटा। जो उपनिषद है बेटा इसका नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में देखिए उपनिषद क्या है। Around the time that the Buddha was preaching and perhaps a little earlier. अब ये एक ऐसा समय था जो भगवान बुद्ध थे क्या है बेटा वो जगह जगह अपने उपदेश दे रहे थे। Other thinkers also try to find answers to difficult, और जो दूसरे लोग थे क्या है वो भी क्या है अपने डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस का आंसर्स भगवान बुद्ध से पाने की कोशिश कर रहे थे। Some of them wanted to know about life after death. इनमें से कुछ थे जो जानना चाहते थे कि मरने के बाद हमारी लाइफ कैसी होती है। Others wanted to know why sacrifice could be performed. जो दूसरे थे वो क्या जानना चाहते थे, कुछ लोग जानना चाहते थे कि हमें त्याग क्यों करना चाहिए। Many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even. और कुछ लोग जानना चाहते थे कि ऐसी इस धरती के ऊपर क्या चीज़ है जो क्या है कभी मरती नहीं है, हमेशा क्या है वो परमानेंट रहती है। They describe this as the Atma और the individual soul and the Brahman और द यूनिवर्सल सोल। और वो इसके अंदर क्या है, आत्मा के बारे में, इन, इंसान की जो आत्मा होती है उसके बारे में, ब्राह्मण के बारे में, इन सभी के बारे में क्या उनके माइंड में विचार आते हैं। They believe that ultimately both the Atma and the Brahman were one. और लास्ट में उन्हें इस चीज़ पे विश्वास हो जाता है कि जो आत्मा है और जो ब्राह्मण है वो क्या है, एक ही होते हैं। Many of their ideas were recorded in the Upanishad. और उनके बहुत सारे आइडियाज़ को क्या उपनिषद के अंदर भी डाला गया है। तो जो these were part of the later Vedic text, और ये क्या है वैदिक के टेक्स्ट, वैदिक के अंदर इनको, इनके बारे में बताया गया है। उपनिषद लिटरेरी मीन्स अप्रोचिंग। जो उपनिषद है देखिए बच्चों उसका मीनिंग क्या होता है, approaching and sitting near, approaching and sitting near, and the text contain conversation between teachers and students. जो उपनिषद होते हैं बेटा उसका मतलब क्या होता है कि टीचर और स्टूडेंट के बीच में जो कन्वर्सेशन होता है, बातचीत होती है, और टीचर के पास बैठकर जो गुरु, गुरु के पास बैठकर जो शिष्य ज्ञान प्राप्त करता है उसे उपनिषद कहा जाता है। Often ideas were presented through simple dialogues, और कुछ विचारों को क्या है सिंपल डायलॉग्स के थ्रू समझाया गया था। Most Upanishad मोस्ट उपनिषद्स वर समझाया गया था। Most Upanishad thinkers were man, और मोस्टली जितने भी उपनिषद थिंकर्स वो क्या थे, मैन थे, स्पेशली ब्राह्मण्स एंड राजाज, और मोस्टली क्या थे वो ब्राह्मण थे या राजा थे। Occasionally there is mention of women thinkers such as Gargi, और कई बार क्या है इसके अंदर, अ, उपनिषद के बारे में कुछ वीमेन थिंकर्स ने बताया था, जिसके अंदर गार्गी का नाम आता है। Who was famous for her learning and practi-, participated in debates held in royal courts. जो गार्गी थी वो क्या है बेटा, अ, बड़े-बड़े क्या है उपदेश देती थी, और वो राजा महाराजाओं के कोर्ट के अंदर जो डिबेट्स होती थी उसके अंदर भी पार्टिसिपेट करती थी। Poor people rarely took part in these discussions. जो गरीब लोग होते थे वो क्या है इस डिस्कशन में पार्ट नहीं लेते थे। One famous exception was Satyakama Jabala, और इसके अंदर क्या है सत्यकामा जबाला के बारे में बताया गया। अब देखिए सत्यकामा जबाला कौन है, who was named after his mother the slave woman Jabali, और उसका नाम क्या है अपनी मदर के नाम पर पड़ा, जिस जो एक गरीब दासी थी, नौकरानी थी, और इसका नाम था Jabali. He helped a deep desire to learn about reality, was accepted as a student by a Brahmin teacher named Gautam. और जो जबाला था इसने क्या है भगवान गौतम से क्या है इसने उपदेश ग्रहण किया था, शिक्षा ग्रहण की थी। And became one of the best known thinkers of the time, और ये भी उस समय क्या है बहुत अधिक पॉपुलर थे। Many of the ideas of the Upanishads were later developed by the famous thinker Shankaracharya. और इसके बाद और भी बहुत सारे नाम आए और जिसके अंदर शंकराचार्य का नाम भी आता है, जिसके बारे में क्या है बेटा हम सेवन्थ क्लास की बुक के अंदर डिस्कस करेंगे। आगे देखिए बेटा, ये था आपका उपनिषद के बारे में। अब देखिए बेटा बीच में क्या है एक छोटा सा टॉपिक, अ, था वो मैं और आपको बताती हूँ। तो देखिए उपनिषद के बारे में देखिए, six schools of Indian philosophy इसके बारे में बताया गया है। Over, uh, centuries India's intellectual exploration of truth has come to be represented by six systems of philosophy. Philosophy के छह सिस्टम बताए गए हैं। तो इसमें कौन कौन से बेटा, वैश्य, न्याय, न्याय, सां-, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांता या उत्तर मीमांसा, इन छह के नाम इसमें बताए गए हैं। These six systems of philosophy are said to have been founded by sages Kanada, Gautam, Kapila, Patanjali, Jaimini and Vyasa respectively. इन सभी के बारे में इन सभी थिंकर्स ने बताया है। These philosophers philosophy still guide scholarly discourse in the country. और हमारे भारत के अंदर, हमारे देश के अंदर अल इन सभी के विचारों को बहुत अधिक मान्यता मिली है। German born British ideologist Frederick Max Muller, और जर्मन के एक आइडियोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था Frederick Max Muller, has observed that the six system of philosophy were developed over many generation with contribution made by individuals. यानी कि उन्होंने क्या बताया कि जितने भी ये सिक्स फिलोसफर्स हैं ये क्या जनरेशन मतलब बहुत पुरानी जनरेशन से चले आ रहे हैं और इनके बहुत बड़े-बड़े कॉन्ट्रीब्यूशन थे। However today we find any Underlying harmony in their understanding of truth although they seem distinct from each other. और आज भी क्या है, ये अपने तरीके से सच्चाई के बारे में, ट्रुथ के बारे में एक दूसरे को बताते हैं कि किस प्रकार से हम ट्रुथ को गेन कर सकते हैं। तो देखिए ये क्या है, एक छोटी सी इसमें भी एक स्टोरी बताई गई है। तो ये स्टोरी देखिए क्या है, दी वाइस बैगर, एक मतलब बहुत ही बुद्धिमान क्या है, भिखारी है, तो भिक्षुक है। तो ये जो डायलॉग है वो क्या है, एक मोस्ट फेमस उपनिषद से लिए गए हैं और इसका नाम क्या था, चाणोद्य उपनिषद, चाणोद्य उपनिषद था। तो देखिए शाख्य और अप्रिहातम वर टू से, शाख्य और अप्री अप्रिहातम क्या थे बेटा, दो साधु थे। और वो क्या है, who worship the universal soul, उन्होंने क्या है यूनिवर्सल सोल के बारे में पढ़ा था। एक बार क्या होता है, वो खाना खाने बैठते हैं तो उसी समय क्या हो जाता है, एक भिखारी आ जाता है और वो उससे खाना माँगता है। तो वो क्या कहते हैं कि जो साख्य सौख्य होता है वो क्या कहता है कि हमारे पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है। तो वो क्या कहता है कि क्या आप लोग भगवान की पूजा करते हो? तो जो उनमें से एक साधु होते हैं वो क्या कहते हैं, yes universal soul, oh it means that you know that the universal soul fills the entire world. तो वो क्या कहता है कि इसका मतलब है तुम्हें पता है कि जो यूनिवर्सल सोल है उसके अंदर पूरा संसार आ जाता है। तो वो क्या कहता है, यस यस हमें पता है। तो वो क्या कहता है beggar, if the universal soul fills the whole world it means me too. तो इसका मतलब क्या, मैं भी हूँ इसके अंदर, मैं भी इस संसार का ही हूँ। Who am I but a part of the world, मैं भी संसार का एक पार्ट हूँ। तो यू स्पीक द ट्रूथ, वो क्या कहते हैं कि यस, वो क्या कहते हैं, यस आपने बिल्कुल सही कहा। Then O sages by not giving me food, तो तुम मुझे खाना क्यों नहीं दे रहे, तुम मुझे खाना नहीं दे रहे तो इसका मतलब क्या है, तुम यूनिवर्सल सोल को मना कर रहे हो खाना देने से। तो जो साधु होते हैं उन्हें अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो भिखारी को क्या है खाना दे देते हैं और उसे अपना सारा खाना खिला देते हैं। तो इस प्रकार से जो भिखारी होता है वो भी क्या है उन साधुओं की आँख खोल देता है और उन्हें बताता है कि इस संसार के अंदर कोई भी छोटा बड़ा नहीं है, सभी भगवान की दी हुई देन है, हमें सभी के साथ क्या है प्यार के, प्यार के साथ रहना चाहिए, हमें किसी के साथ लड़ाई नहीं करनी चाहिए। आगे देखिए बेटा, ये एक छोटा सा इसमें और बताया गया है, Panini the grammarian the ग्रामीण, this was also the time when other scholars were at work, one of the most famous was Panini. और इसके अंदर एक पाणिनि के बारे में बताया गया है, who prepared a grammar for Sanskrit, जिन्होंने संस्कृत की ग्रामर बनाई थी। He arrange the vowels and the consonant in a special order, उन्होंने वोवल्स और कॉन्सोनेंट्स को बहुत ही स्पेशल ऑर्डर में अरेंज किया था। And then use these to create formulae like those found in algebra, उन्होंने अलजेब्रा के कुछ फॉर्मूले भी बनाए थे।
He use these to write down the rules of the language in short formulas. और उन्होंने क्या है, शॉर्ट फार्मूलाज भी इसके अंदर कुछ तैयार किए थे। तो ये क्या है बेटा, ये इसके अंदर ये पाणिनि के बारे में इसमें बताया गया है। I hope बेटा आपको समझ में आया होगा। बेटा आज के लिए हम इसमें इतना ही करते हैं, जो इसका रिमेनिंग पार्ट है वो हम थर्ड वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा बेटा। फिर भी आप, अ, वीडियो को आपको पूरा देखना है, पॉज नहीं करना है, ताकि आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो सकें। ओके, थैंक यू बच्चों, have a nice day, bye bye.